हलो प्रिंज एंविरी लाइफस्टाइल में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में आपको बताएं लिए बालों को नाचुरल तरीके से काला रखने का तरीका आज कर यंग एज में ही बालों का सफेध होना आम बात हो गई है बिगरते लाइफस्टाइल और गड़क खानपां के कारण बालों को जरुरी पोशन नहीं मिल पाता इसकी वज़े से बाल समर से पहले ही सफेध हो जाते हैं लेकिन खब्राएं नहीं आज इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं इने काला करने का नाचुर तरीका जोस्तों सफेध बालों को कवर करने के लिए कई लोग महिनी लगाते हैं लेकिन इसका रन कुछी दिनों तक तुकता है। साथी ये बालों के रन से भी अलग दिखता है। कई लोग hair color का भी यूज करते हैं लेकिन इसमें मोडूल थामिकल्स बालों पर बुरा असर डालते आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक आयोविदिक टेल बनाने का तरीका अगर आप इस देल को यूज करेंगे तो कुछी दिनों में आप बालों के रग में फर्क देख सकेंगे ये बालों को पूशन देगा और उन्हें सफेद हुनी से रोखेगा इसी के साथ ये कि इस सीतेहकी से बनाना कैसे है ये कशिआ, SPB kannos jy को मिकसर में पीछले हैं कलांजी सीड में लिगलॉन और थाई मोख विनों नाम के तर्थम होते हैं जो बालों को जड़ने से रोपने में मदद करते हैं। कलॉन जी बालों की जड़ों को पोशन देती है और बालों को मस्बूल और घना बनाती है। इसी तरह एक कब दाना मेथी को पीस कर उसका पाउडर बना दे। दाना मेथी डेंजर्फ को कम करती है और ये बालों की गोठ में भी मदद करती है। ये बालों का जड़ना रोपती है ये बालों को चमकदार और सौक बनाती है। अब एक पैन में नारिल कती गर्म करें अब इसमें मिक्सर में पिसा हुआ कलॉंजी पाउडर और दाना मेथी पाउडर मिलाएं इस मिक्स को 5-7 मिनिट के लिए गैस पर गर्म होने दें इसे मिक्स करें और जब ये गाड़ा हो जाए तो गैस बंद कर दें इसके बाद इसे वोन टेम्परिचर पर ठंडा होने दें जब ये मिक्स ठंडा हो जाए तो इससे छल लें या फिर रेशम के कप्रे से चान लें आपका आलवीदिक तेल तयार है अब आपको बिताते हैं कि इसे यूज कैसे करना है हाथों में थोड़ा थोड़ा तेल लेकर स्केल्प पर लगाएं अब धीरे धीरे बालों की जड़ों में मसाज करें इसके बाद तेल को बालों के सिरों पर भी लगाएं आप इस तेल को रातियों सुने से पहले ही लगा सकते हैं और अगे दिन शांपू कर सकते हैं कोशिश करें कि क्यामितल की शांपू का ही मूज करें इस तेल को हक्ते में दो बार लगा हैं आपको 30 दिनों के अंदर पर दिखने लगेगा ये बालों को नाच्रूल तरीके से काला करेगा इसी के साथ बालों का जुड़ना कम होगा और डंडर्व की प्रोब्लम भी दूर होगी ये तेल आपके बालों को एक नई चमक देगा साथी साथ आपके बालों की योध में भी मदद करेगा ये तेल नाच्रल इंग्रीडियन्स से बना है तो इसका कोई साइड एपक्त नहीं है इस तेल को बच्चों से लेकर बड़े सब ही यूज़ कर सकते हैं अगर आपके बाल सफेथ हैं तो नहीं होगे और नहीं है तो फिर कभी नहीं होगे अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक का पटन दबाईए और इस कमार के आयुवधिक तील के सीक्रेट को सिर्फ खुद तक सीमितना रखें अपनों के साथ शेयर करें और ऐसी ही काम की टिप्स के लिए सब्स्ट्राइब करें MBT